Hi guys welcome back to my channel F D life तो आज हम बनाने जा रहे हैं मटर पनीर। तो मटर पनीर की रेसिपी के लिए हमें कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स चाहिए तो चलिए हम देख लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक प्याज लिया है, तीन टमाटर लिए हैं। प्याज मैंने एक मीडियम साइज़ लिया है, तीन मीडियम साइज़ टमाटर है। पनीर है ढाई सौ ग्राम, ये है कुकिंग ऑयल और ये फ्रोज़न मटर है जिसे मैंने हल्का सा बॉईल कर लिया था। और ये जिंजर गार्लिक पेस्ट है आधी चम्मच और एक एक चम्मच छोटी चम्मच की जीरा है साबुत। मसाले में वही बेसिक मसाला है, धनिया पाउडर, नमक, धनिया पाउडर एक चम्मच है, हल्दी एक छोटी चम्मच की है आधी, और एक रेड, एक चम्मच रेड चिली पाउडर है, ये कश्मीरी रेड चिली पाउडर है, और नमक जो है वो स्वाद के अनुसार है। तो अभी हम ये प्याज और टमाटर को चॉप कर लेते हैं और पनीर के भी स्लाइसेस काट लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने अनियन चॉप कर लिया है और टमाटर भी चॉप कर लिया और पनीर के भी स्लाइसेस कर लिए हैं और मैंने कढ़ाई भी चढ़ा दी है। तो चलिए अब हम इसको फ्राई करते हैं। यहाँ पे जो मैंने अनियन और टमाटर है वो मैंने रफली चॉप किया है क्योंकि इसे हमें फ्राई करके उसे हमें ग्राइंडर में प्योरे बनाना है, पेस्ट बनाना है। तो इसलिए मैंने रफली चॉप किया है, बारीक चॉप नहीं किया है। तो यहाँ पे मैंने गैस पर कढ़ाई चढ़ा दी है तो हम इसमें कुकिंग ऑयल डालेंगे। अभी हम थोड़ा सा ही डालेंगे। कुकिंग ऑयल डालने के बाद हम इसमें अनियन डाल देंगे। कुछ सेकंड के लिए हमें अनियन को फ्राई करना है। यहाँ पे मेरे अनियन जो है वो हल्के से पिंक हो गए हैं तो हम यहाँ पे चॉप किया हुआ टमाटर ऐड करेंगे। अभी हमें इसे फ्राई करना है। मैंने ये जो मटर पनीर की सब्ज़ी है वो मैं बहुत ही सिंपल तरीके से बना रही हूँ। मैंने यहाँ पे और कोई भी गरम मसाले, खड़े गरम मसाले यूज़ नहीं किया है। आप चाहे तो यहाँ पे तेज़ पत्ता, इलायची, दालचीनी ये सब ऐड करके फिर टमाटर और अनियन डालें। पर मैं सिंपल बना रही हूँ, बस प्याज और टमाटर। और मैं यहाँ पे आधी चम्मच जो जिंजर गार्लिक पेस्ट है वो ऐड कर दूँगी। मेरे पास पेस्ट है तो मैंने पेस्ट ऐड किया है। अगर आपके पास पेस्ट नहीं है तो फिर आप अदरक और जो लहसुन है उसको हल्के से चॉप करके भी ऐड कर सकते हैं। तो अभी हमें इसे फ्राई होने देना जब तक ये गल ना जाए हल्का सा। तो ये ऐसे ही फ्राई होगा, अब हम इसे ढक देंगे थोड़ी देर के लिए। हमें इसे और 10 मिनट तक इसे फ्राई होने देना है।
तो पाँच मिनट हो गया, मैं इसे खोलती हूँ। तो ये हल्के से गल गए हैं तो हमें इसे टमाटर को मैश करते हुए पकाना है। ऐसे टमाटर को मैश करते रहे। जो जिंजर और गार्लिक का जो कच्चापन है, उसकी स्मेल जो है वो निकल जानी चाहिए। तो अब हमने यहाँ पे जो मसाले लिए थे, नमक, मिर्च, धनिया और हल्दी, वो हम यहाँ पे ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद हमें इसे थोड़ी देर और कुक करना है। इसे हम अभी पाँच मिनट और ढक के तो पकने देंगे। तो पाँच मिनट तक हमें इसे ढक के पकाना है। बीच बीच में हमें एक दो बार इसे हिला लेंगे ताकि जो है वो मसाले जले ना। तो पाँच मिनट बाद मेरे मसाले काफ़ी अच्छे से पक गए हैं और मैं अब इसे ठंडा, मैं अब गैस बंद कर देती हूँ और अब मुझे इस मसाले को ठंडा करना है। तो ठंडा करके हम इसे ग्राइंड करेंगे। तो हम इसे काफ़ी बारीक ग्राइंड करेंगे क्योंकि हमें इसे छानना ना पड़े। तो इसे काफ़ी बारीक ग्राइंड करेंगे। तो मैंने ये बहुत ही कम मसाले से बनाया है। मैंने कोई भी गरम मसाले इसमें ऐड नहीं किए हैं। आप चाहे तो गरम मसाले ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे कोई भी गरम मसाला ऐड नहीं किया। बहुत ही कम मसाले से बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा ये। तो मैंने इस पेस्ट को ग्राइंडर में निकाल लिया है तो हम इसे पीस लेंगे। तो यहाँ पे मैंने ये जो मसाले थे वो ग्राइंड कर लिए हैं। तो देखिए काफ़ी अच्छा कलर आया और मैंने काफ़ी बारीक ग्राइंड किया है इसको। तो अब हम इस उसी कढ़ाई में, सेम कढ़ाई में हम इसे ऑयल डाल के इसे फ्राई करेंगे थोड़ी देर के लिए। तो हम सेम कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल ऐड करेंगे, बस थोड़ा सा ऑयल ऐड करने के बाद हमारा जो ये पेस्ट है तो हम ये पेस्ट ऐड करेंगे। तो मैंने थोड़ा सा पानी ग्राइंडर में लेके तो मैंने यहाँ इसमें ऐड कर लिया है। तो इस पेस्ट को हमें ज़्यादा पकाना नहीं है क्योंकि हमने ऑलरेडी इसे फ्राई कर लिया था। तो इसे बस हमें कुछ सेकंड के लिए पकाएँगे।
ये बहुत ही आसान तरीका है। और जो मेरी ग्रेवी का जो कलर है, काफ़ी अच्छा आया है। मैंने अभी यहाँ पे कोई भी रेड चिल्ली हल्दी ऐड नहीं किया। अगर आपके कलर अच्छे ना आए ग्रेवी में तो आप ऑयल ऐड करने के बाद थोड़ा सा हल्दी और लाल मिर्च डालें। इससे जो ग्रेवी का जो कलर है वो काफ़ी अच्छा आता है। तो मेरा कलर पहले से ही अच्छा आया है। तो मैं यहाँ पे जो भी ग्राइंडर में लगा था, मैं उसको पानी से से ऐड करूँगी। मैंने बस यहाँ पे थोड़ी सी पानी ऐड की है, इतनी मुझे ग्रेवी रखना है। तो हम इस ग्रेवी को पाँच मिनट पकाएँगे। मेरी जो ग्रेवी है वो काफ़ी अच्छी तरीके से उबल गई है। तो अब मैं इसमें फ्रोज़न मटर ऐड करूँगी। इसे मैंने बॉईल कर लिया है तो इसे पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। मैंने इसे फ्राई नहीं किया है। मैं इसे यहाँ पे ऐसे ही डाल दूँगी और मैं यहाँ पे पनीर ऐड कर दूँगी। पनीर को भी जो है मैंने फ्राई नहीं किया है। तो हल्के हाथों से हम इसे चलाएँगे और आप देख सकते हैं ये कितना अच्छा बन रहा है और ये खाने में भी काफ़ी स्वादिष्ट होता है। तो ये मेरी ग्रेवी में उबाल आ गया है। अब बस हम इसे फाइव मिनट ढक के पकाना है। लो मीडियम फ्लेम में इसे हम लो कर देंगे। फिर पाँच मिनट तक ढक के पकाएँगे, फिर ये रेडी हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं मेरी जो मटर पनीर है वो काफ़ी अच्छी से बन चुकी है। तो हमें एंड में गरम मसाला डालना है, बस एक पिंच गरम मसाला डालना है। और मैंने वीडियो में आपको दिखाया था साबुत जीरा, तो वो मैं ऐड करना भूल गई थी। तो मैं यहाँ पे अभी ज़ीरा का जो पाउडर है वो ऐड कर देती हूँ थोड़ा सा। जो साबुत ज़ीरा था वो आप जब मैंने ग्राइंड करके जो पेस्ट किया था, फिर मैंने जो थोड़ा सा ऑयल ऐड किया था, तो ऑयल ऐड करने के बाद आप ज़ीरा ऐड करें, उसके बाद जो आप पेस्ट है वो ऐड करें। तो मैं वहाँ पे डालना भूल गई थी। तो अब मैंने यहाँ पे गरम मसाले और ज़ीरा पाउडर है जो ऊपर से मैंने ऐड कर दिया है। बस हम इसे सर्व करेंगे। तो चलिए हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने सर्व कर लिया है मटर पनीर को। तो ये बहुत ही अच्छी मटर पनीर की रेसिपी है, आप ट्राई ज़रूर करना। और अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर लेना। तब तक हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.